हाई फ्रेंज़ वेलकम बैकटु दा ग्रामर गेमे फ्रेंड्स टेंज़ की सीरीज में आज मैं आफ आपके लेक्या हूं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंज़ कर देख सकती हैं मैं हीचे description box में दे रहे हूँ आप उस link पे जाकर उस video को देख सकते हैं Friends, मुझे उस video पे कोई like, कोई share, कोई comment, कुछ नहीं चाहिए मैं सिरुप इतना चाहती हूँ आपका tense का concept, basic concept पूरा clear हो जाए तो अगर आप वो video देखेंगे तो आपको present continuous tense समझने में और भी जादा समय हूँ जाएगे आज हम समझेंगे present continuous tense के बादे Friends, present का मतलब है वर्तमान continuous का मतलब है लगातार tense का मतलब है काल मतलब जो काम present time में वर्तमान समय में हो रहा है या फिर चल रहा है उसको बताने के लिए हम present continuous tense का यूज करते है present ongoing action मतलब वर्तमान में जारी कार रहे है मतलब जैसे जब मैं बोड रही हूँ जो बात मैं बोड रही हूँ उसी time वो काम में कर रहे हैं तब हम यूज करेंगे present continuous tense का एक्जांपल के लिए माल वीजिए बाहर बारिश हो रही है मैंने अपनी विंडो खोली और देखा बाहर बारिश हो रही है मैंने एक दूंज आपको बोला बाहर बारिश हो रही है मतलब जो काम हो रहा है मैं उसी time आपको बता रहे हैं उस चीज़ को बताने के लिए उस काल को बताने के लिए हम present continuous tense का use करते हैं example देखिए friends example से पहरे मैं आपको ये बता देना चाहती हूं कि present continuous tense के हिंदी के sentences को आप परचानों के कैसे इनकी हिंदी की निशानी क्या है तो इनकी हिंदी की निशानी है जिन sentences के end में रहा है रहे है रही है आए वो sentences होंगे present continuous tense के और इनके English के symbols है subject प्लस is या फिर am या फिर are आप is या फिर are का use subject के according करेंगे उसके बाद वीवान यानि की verb की first form प्लस ing प्लस object अब मैं आपको ये बताते हूं is या फिर am या फिर are का use किसके subject के साथ होगा इसका use होगा 3rd person singular के साथ अब ये 3rd person singular क्या होता है तो friends present indefinite tense की वीडियो में मैंने बहुत अच्छे सा explain किया है ये 3rd person singular क्या होता है इसलिए इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैंने आपको बोला था कि मेरी present indefinite tense की वीडियो आप जरूर देख लिए जिए जिसका लिंक मैं नीचे description box में दे रहे हैं short play मैं एक बार फिर बता देती हूं English में three persons होते हैं एक होता है first person, first person कौन होता है speaker जो बोलता है एक होता है second person, second person कौन होता है listener जो सुनता है और एक होता है third person, third person कौन होता है कोई तीसरा व्यक्ति जिसके बारे में बात हो रही हो उसको बोलते है third person, अगर वो व्यक्ति अकेला है तो उसके साथ हम बोलेंगे singular और अगर वो व्यक्ति बहुत सारे है तो वो कहलाएगा plural, तो इसका यूज़ोगा third person singular के साथ अब यह third person singular कौन होते हैं, यह होते हैं he, या फिर she, या फिर ik, या फिर किसी का नाम लेकिन एक ही व्यक्ति का नाम, बहुत सारे व्यक्ति का नाम है, एक ही व्यक्ति का नाम तब आप यूज़ करोगे आर का, एक्जाम्पल से और अच्छा से पियर हो जाएगा तो एक्जाम्पल समझेए, मैं टीवी सीरियल्स देख रही हूँ, अब सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, इस या फिर एम या फिर आर प्लस बीवन प्लस आइंजी प्ल यूज़ पात हमने क्या लगा, I am क्या कर रहीं, टीवी सीरियल्स देख रहीं, फ्रेंड्स यहां पर टीवी सीरियल्स देखने के लिए जिस इंग्लिश वर्ट का यूज़ होता है, जो वर्प यूज़ होती है, वो है वाच, तो वाच के साथ या नि वर्प के साथ अपने किसका यूज़ करना, I am जी का, तो क्या बन गया, watching, I am watching, क्या देख रहीं, टीवी सीरियल्स, I am watching टीवी सीरियल्स, यह हमारा संटेंस तयार है, एक और संटेंस सेखिए, मेरा भाई, फुटबॉल खेल रहा है, अब यहां पर सब्जेक्ट कौन है, मेरा भाई, क्या इंगर माई ब्रदर, वो क्या कर रहा है, फुटबॉल खेल रहा है, तो हमने पहले क्या यूज़ करना है, सब्जेक्ट क्या इस, या फिर, I am, या फिर आर का, माई ब्रदर कौन है, थर्ड परसन सिंगुलर, ना मैं, ना आप, कोई तीसरा व्यक्ति, वो भी अकेला है, मेरा भाई मैं कोई तीसरा व्यक्ति है, और एक ही है, तो हम या पर क्या यूज़ करेंगे, इसका, क्यों, मैं आपको बता चुकी हूँ, थर्ड परसन सिंगुलर के साथ, हम इसका यूज़ करेंगे, अब माई ब्रदर, इस, क्या तरह, फुटबॉल खेल रहा है, खेलने की इंगिश, प्ले, प्ले के साथ हमने गॉप की फर्स्ट प्ले हो गई, साथ में क्या एड़ करना आई एंजी, तो क्या बना प्लेंग, क्या केल रहा है, फुटबॉल, माई म्रदर इस प्लेंग, फुटबॉल, संडेंस आपका तयार, एक और एग्जम्पल देखिए, वे सो रही है, यूज़ करेंगे, आप, सोनिक इंगिश स्लीप, वर्ब के साथ हमने, आई एंजी का एड़ करना, यूज़ का एड़ करना, कैसे एड़ करेंगे, दे आर स्लीपिग, हमारा संटेंस तयार हो, तो फेंट्स, आप जो जो काम अभी की अभी, इसी वक्त कर रहे है, आप बनात आपकी ममी खाना बना रहे है, your mother is making food, ऐसे करके आप कितने ही संटेंसिस, present continuous tense के बना सकते हैं, अब हम समझते है, present continuous tense के negative sentences को कैसे बना जाता है, बनाने के लिए रूल समझे सबसे पहले, तो हमारा रूल है subject plus is या फिर am या फिर are, जो की subject की according यूज़ होगा, plus not, आपने is या फिर am या फिर are के बाद not का use करना है, और उसके बाद वही same verb की first form, plus ing, plus subject, है ना कितना simple, बस आपने helping verb के बाद not का use करना है, example गखिए मेरे पिताजी अग बार नहीं पड़ रही है अब मेरे पिताजी कौन है third person singular ना मैं ना आप कोई तीसरा गखती है और वो भी अकेला तो my father third person singular के साथ आप इस देमार में से क्या यूज़ करेंगे इस यह मैं आपको बता चुकी है my father is not मैंने रूल में बताया आपको helping verb के बाद not कहीं उसके बाद verb की first form read उसके बाद ing तो क्या बना reading क्या नहीं पड़ रहे हैं अगभाब the newspaper my father is not reading the newspaper sentence आपका तयार है एक और example देखिए मैं गाने नहीं सुन रही हूं subject क्या है मैं I I के साथ अब क्या यूज़ करेंगे am plus not तो not क्या नहीं सुन रही हूं गाने सुनने में इंग्रिश में क्या बलते हैं listen to the songs verb की first form listen साथ में ing listening आगे to the songs I am not listening to the songs एक और example देखिए वे नहीं सो रहे हैं वे के इंग्लिश दे दे के साथ अब क्या यूज़ करेंगे आप सोना स्लीप वर्प की first form plus आहें जी स्लीपिक दे आर नॉट स्लीपिक हमारे संटेंस तैयार हो गए तो फ्रेंड्स अब हम समझते हैं present continuous tense के interrogative sentences interrogative मतलब प्राश्न वाचक sentences प्राश्न वाचक बागते हैं तो फ्रेंड्स प्राश्न वाचक बागते बनाने के लिए हम क्या करेंगे बड़ा simple सा रूल है क्या रूल है इस या फिर एम या फिर आर को subject से पहले यूजरे इस या फिर एम या फिर आर उसके सब्जेक्ट उसके बाद की पास क्रॉम प्लस लेयन जी और फिर अब्जेक्ट है ना बढ़ा सिंपल एक्जाम्पल देखिए क्या ने में तो おहा है और क्या है तुम्हारे घर अरहा है आपको पहले जोगे किया है क्या स्देश्ट वह क्या है योज और ही के साथ हमें क्या यूजे करना है Osn और और अपने क्या करना है इस या फिर आ या फिर आ को सब्जेक्ट नीगेटिव में आपने क्या करना है पहले यूज करना है और नौट को सब्जट्वक वर क्या है अब यहां सब्जक्ट का है कि यूज करता हैं आप हम सब्जब करना था हूँ अ वीपिंग वर्प के फास्वर्म वीप प्लस आई हैं जी वीपिंग की जड़ा प्राइंग का भी यूज़ कर सकते हैं ए हमारा Nara로्टेटिव ने गेटिव संटेंस बनाने का रूल और एक्जाम्ट अब सबसे इंप्रेंटब्स स्थ पार्ट आ रहा है और वह वे प्रेंट प्रेंट कन्टिनिउस टेंज्ज से को´ डब्लो ह sóए अब ब applies के defendant वोर्ट्स के साथ कैसी यूज़ किया जाता है अब ये WH family के words कौन से होते हैं तो वो words है Why, When, Where What, Who, Whose Which, Whom, How ये 9 words होते हैं WH family के words इन words को हम present continuous tense में कैसे यूज़ करते हैं अब हम ये समझे के अब friends ये 2 sentences जो आपको आपके screen पे दिखाई दे रहे हैं वो हैं क्या आप खेल रहे हैं और दूसरा sentence है आप क्या खेल रहे हैं तो friends क्या आप मुझे बता सकते हैं दोनो ही sentences में यहाँ पर क्या, क्या आ रहा है तो आप कौन से sentence में क्या के लिए word का यूज़ करेंगे और कौन से sentence में क्या के लिए helping word का यूज़ करेंगे क्या आप मुझे बता सकते हैं तो फिर्म्स यहां पर एक rule use होगा और वो rule ये है ऐसे sentences जहां पर question का जवाब हां या फिर नामे दिया जा सकता हो यहां से सुनिए ऐसे sentences जहां पर question का जवाब हां या फिर नामे दिया जा सकता हो वहाँ पर क्या के लिए word का use नहीं होगा वहाँ पर क्या के लिए word का use नहीं होगा helping word का use होगा तो आप हमारे sentences को देखिए क्या आप खेल रहे हैं इस sentence का जवाब आप हाँ या नामे दे सकते हैं क्या जैसे हाँ मैं खेल रहा हूँ या नहीं मैं नहीं खेल रहा हूं तो ऐसे sentences में क्या के लिए word का use नहीं होगा helping work बाहर आजाएगा तो helping work से sentence शिरोगा कैसे बनाएगे क्या आप खेल रहे हैं Are you playing यह sentence में आपको interrogative sentence में explain कर चुकी हूँ रूल बता चुकी हूँ अब हमारा next sentence है आप क्या खेल रहे हैं इस sentence का जवाब आप हाँ या नहीं नहीं दे सकते हैं तो यहाँ पर क्या के लिए what का use होगा वा फंडी का word है what जो की sentence में सबसे पहले यूज होगा उसके बाद यूज होगा helping work का उसके बाद subject plus weaver plus identity तो कैसे बनाएगे What are you playing तो friends ये था present continuous tense जिसको मैंने अपनी पूरी कोशिस से आपको पूरा detail में explain किया है अब बारी है आपकी आपको मैं चार sentences दे रही हूँ present continuous tense के इन चारो sentences को translate करके comment box में comment किजिए और आपके sentences हैं बारिश हो रही है बारिश नहीं हो रही है क्या बारिश हो रही है क्या बारिश नहीं हो रही है इन चारो sentences को translate करके comment box में comment कीजिए और आज की वीडियो आपको कैसी लगे ये भी जरूर बताइएगा Thank you but bless you all